Hello friends, welcome to my channel mathematics success. यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर इससे पहले आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो वहाँ पर जा कर के आप देख सकते हैं। अगर आप बीएससी में हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। टेंथ ट्वेल्थ में हैं तब भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। A telegraph wire stretch between two points at distance of feet apart and sag n feet in the middle. Prove that the tension at the end is approximately W A square upon 8m plus 7 n upon 6, where W is the weight per unit length. तो ये क्वेश्चन वैसे तो आपके लेवल का नहीं है, एमएससी में इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आपके को जब बुक में दिया है तो आप पढ़ेंगे इसको, है ना। अलग क्वेश्चन है तो आ भी सकता है। तो हमने मान लिया, देखिए दिया था कि एक टेलीग्राफ वायर दो पॉइंट्स के बीच में स्ट्रेस है, आप अच्छे से बना सकते हैं। फिगर मैंने ज़्यादा अच्छा नहीं बनाया है। इसी भी the telegraph wire of length L, L length का है मान लिया, which suspended between two points A and B which are are in same horizontal level, जो कि लैंग्वेज बिल्कुल रट जानी चाहिए, मैंने इतनी बार लिखवाया है, हर वीडियो में बताया है। Which are the same horizontal level given that span, ठीक है, स्पैन ए बी, ये भाई स्पैन ही होता है ना, ठीक है, two x equal to A दिया हुआ है, तो हमारा एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ए बाई टू। इसको रख लेते हैं, आगे काम आने वाली है, ठीक है, आ गया ना। ये ए जो है यहाँ पे ए फीट, ये ए फीट है, ए वो ए, एक वाला ए नहीं है, ये ए फीट है, तो यही ए हमने यहाँ पे यूज़, देखिए two x equal to A रखा था, ठीक है। तो अब देखते हैं सैग सी डी, सैग हमारा कितना होता है, C D, C D sag N है, ये भी दिया हुआ है वहाँ पे ऊपर, आप देख लीजिए, ये देखिए सैग एन फीट, ठीक है, यहीं से लिया है, सारा क्वेश्चन से ही लेते हैं, अब फालतू में कंफ्यूज होने लगते हैं कभी कभी, ठीक है। Sag C D equal to Y minus C, sag भाई कितना हो गया, वाई माइनस सी हो गया हमारा, ये टोटल लेंथ हमारी वाई होती है ये, ठीक है। तो हमारा sag C D Y minus C हो गया। वाई की हमको पता है, ये हमने प्रूफ कर रखा है, Y equal to C C cos hyperbolic x upon C, इससे पहले मैंने प्रूफ कराए हैं ये सारे क्वेश्चन। तो S x C D N है, वाई की वैल्यू हमने पुटअप कर दी ये माइनस सी, देन हमने सीरीज़ खोल दी, सी कॉमन ले लिया, कॉस हाइपरबोलिक की सीरीज़ रखी, वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है तो यहाँ एक्स की जगह हमारा एक्स अपॉन सी है तो हमने एक्स अपॉन सी रखा, और वन अपॉन फैक्टोरियल टू है, और फिर ए की power four x upon C की power four plus one upon factorial four, यहाँ पे हाइपरबोलिक है इसलिए सारे टर्म प्लस में, ठीक है, सो ऑन, ये माइनस वन भाई इधर वाला ये माइनस वन प्लस वन गया, हायर टर्म को निगलेक्ट आउट करेंगे, दो टर्म को हमने लिख लिया यहाँ पे, ठीक है। तो हमारा एन इक्वल टू क्या आ गया, सी अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो x square upon two C plus x की power four upon twenty four c cube, ठीक है। ये जब सी, ये वाला सी जो था इससे अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा इधर सब में, और डिवाइड होने के बाद हमारा ये इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि एन हमारा इतने के ही इक्वल है, इनको निगलेक्ट आउट मान लें अगर कि ये नहीं है, ठीक है, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए। तो हमारा n equal to a square upon eight c हो जाएगा। सी की वैल्यू यहाँ से हमने निकाल ली, सी की वैल्यू हमारी भाई ये इधर cross multiply eight n c equal to a square, then c equal to हमारा कितना हो गया a square upon eight n, यही हमने यहाँ पे लिखा है, निकाल लिया। Then put, हाँ पुट करेंगे, ये सी की वैल्यू हम उठा के पुट करेंगे कहाँ, इस वाले इक्वेशन में, ठीक है। इसमें इनको ऐसे ही रखेंगे, इसमें पुट करेंगे, हमारी सी की वैल्यू निकल आएगी, ठीक है। देखिए ये आपके एमएससी का पार्ट है, आपको बस समझ लेना है, मैंने बहुत अच्छे से समझाया, उम्मीद है समझ में भी आ रहा होगा। हमने यहाँ पे वैल्यू पुटअप की, यहाँ चूँकि ए की power four upon twenty four c cube था यहाँ पे, ठीक है। तो सी क्यूब, सी की वैल्यू जब हमारी आई eight n upon a cube तो है ए स्क्वायर, ठीक है, eight n upon a square, तो हमने यहाँ पुट करी तो एट एन अपॉन वाला a square upon eight n sorry आई थी, तो एट एन हमारा ऊपर चला जाएगा। आप पीछे से देख लीजिएगा, यही वैल्यू आई थी, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू पुटअप करी हमने तो हमारा कट पिट के इतना आ गया, आप सॉल्व कर लीजिएगा, यही आएगा। ए स्क्वायर ये जब इधर भेजा तो एन माइनस एन इधर था, ये इधर प्लस के थे, इधर के माइनस के, तो हमारा एन कॉमन हो गया one minus four n square upon three a square. और इधर क्या था a square upon eight c, हमने दोनों को रिवर्स कर दिया, ठीक है, मतलब उल्टा। तो जब इधर उल्टा किया तो हमारा ये eight c upon a square था, हमारा हो गया eight a square upon eight c का eight c upon a square हो गया। तो इधर भी तो उल्टा होगा, एन का वन अपॉन एन हो गया, लेकिन इनका वन अपॉन लिखेंगे भाई one upon one minus four n square upon three a square, ठीक है। तो ये जब पावर भाई वन है, इसकी पावर जब ऊपर जाएगी तो माइनस वन हमने ऊपर लिख दिया। अब इसको भी खोल दिया हमने one plus four n square upon three a square plus so on, ठीक है। तो हमारी सी की वैल्यू निकल करके आ गई, यहाँ से हायर टर्म को निगलेक्ट आउट करने के बाद इतना ही रखा, तो हमारी ये वैल्यू आ गई c equal to a square a square upon eight n plus a square upon eight four n upon three a square, ठीक है। सी की वैल्यू यहाँ से हमने निकाल ली, ये देखिए सी की वैल्यू ये यहाँ था eight c upon a square, a square के ऊपर मल्टीप्लाई हुई सी से, ठीक है, और एट से डिवाइड हुआ, तो हमारा ये वैल्यू आ गई। सी की वैल्यू हमने निकाल ली, सी की वैल्यू हम पुटअप कर देंगे। अब कहाँ पे सी की <clears throat> सी की वैल्यू निकाल ली हमने, यहाँ पे हमको पता है टेंशन है टी इक्वल टू होता है हमारा वाई सी, वाई की जगह n y n equal to y minus c, then n plus c हो जाएगा।
ठीक है, वाई की वैल्यू यहाँ से y equal to n plus c, तो हमने वाई की वैल्यू रख दी और सी की वैल्यू अभी निकाली है, ये यहाँ पुटअप कर दी और हमारा आंसर आ गया। यही हमसे पूछा था, ठीक है। एन एन वाले टर्म्स को जोड़ देंगे। तो हमारा ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था तो आप शेयर करिए हमारे क्वेश्चन को। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और अपना सपोर्ट दीजिए। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।